Welcome our YouTube channel Gs with ashu. 68 bpsc mains के लिए आज हम लोग इंपॉर्टेंट प्रश्न को पढ़ने वाले हैं। प्रश्न का नाम है भारत तथा पाकिस्तान के मध्य तनाव के बिंदुओं को बताइए तथा दोनों देशों के मध्य संबंध सुधारने की दशा में क्या सुझाव दिए जा सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और सेशन खत्म होने के बाद किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं इंट्रो पार्ट को। इंट्रो में हम लोग लिख सकते हैं, भारत का विभाजन तथा उससे उत्पन्न परिस्थितियों के कारण भारत एवं पाकिस्तान के संबंध हमेशा से ही उतार चढ़ाव की स्थिति में रहे हैं। दोनों देशों के मध्य विवादित मुद्दों को लेकर जहां तीन युद्ध हो चुके हैं, वहीं सीमा पर अशांति, सैनिक कार्रवाई, सीज फायर तोड़ने संबंधी घटनाओं के साथ पाकिस्तान समर्थित आतंकवादी घटनाएं भी भारतीय सीमा में घटित होती रहती है। दोनों देशों के बीच तनाव के बिंदुओं को निम्न प्रकार से समझा जा सकता है। पहला मुद्दा है कश्मीर मुद्दा। भारत के विभाजन के बाद कश्मीर देशी रियासत का भारत में विलय हो गया, परंतु पाकिस्तान के द्वारा इसे स्वीकार नहीं किया गया। पाकिस्तान धार्मिक आधार पर कश्मीर की मांग करता है और कश्मीर को लेकर खड़ा हुआ विवाद आज तक सुलझ नहीं पाया है। अगला विवाद है नदी जल विवाद। 1960 में हुए सिंधु नदी समझौते के तहत भारत एवं पाकिस्तान की नदियां सतलज, रावी एवं ब्यास, सिंधु, झेलम और चिनाब नदियों का बंटवारा किया गया, जिस पर यदा कदा विवाद होता रहता है। अगला विवाद है आतंकवाद। पाकिस्तान द्वारा कश्मीर में आतंकवाद, अलगाववादी व उग्रवादी संगठनों को बढ़ावा देने के साथ भारत के विरुद्ध छह युद्ध भी चलाया जाता रहा है। यह आतंकवादी गुट को शरण, प्रशिक्षण व वित्तीय सहायता भी उपलब्ध कराता है। अगला मुद्दा है सरक्रीक एवं सियाचिन विवाद। गुजरात राज्य की सीमा पर स्थित सरक्रीक सीमा रेखा विवाद तथा सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण सियाचिन ग्लेशियर विवाद है। अगला विवाद को देखते हैं चीन पाक आर्थिक गलियारा। यह परियोजना पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से होकर गुजरता है, जो वैधानिक रूप से भारत का भाग है। इस प्रकार यह भारत की संप्रभुता, अखंडता और सुरक्षा के लिए एक बड़ी चुनौती है। आगे है जम्मू कश्मीर की संवैधानिक स्थिति में बदलाव पर विरोध। भारत द्वारा जम्मू कश्मीर की संवैधानिक स्थिति में परिवर्तन के बाद पाकिस्तान द्वारा इस मुद्दे को इस्लामिक सहयोग संगठन में उठाया जाना।
इस प्रकार भारत एवं पाकिस्तान के मध्य अनेक विवाद के बिंदु हैं। उल्लेखनीय है कि पाकिस्तान जहां दक्षिण एशिया का महत्वपूर्ण देश है, वहीं भारत का पड़ोसी भी है। अंततः दक्षिण एशिया में शांति, स्थिरता और विकास के लिए सार्क एवं अन्य क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ाने हेतु संबंधों में सुधार की आवश्यकता है, जिसके लिए निम्न सुझाव दिए जा सकते हैं। भारत एवं पाकिस्तान रिश्तों में सुधार हेतु सुझाव, इसे पॉइंट बनाकर लिख सकते हैं। पहला पॉइंट है, भारत पाक सीमा के पास संचार सड़क स्थिति में सुधार लाया जाए। दूसरा पॉइंट है, सीमा सुरक्षा का आधुनिकीकरण किया जाए। तीसरा पॉइंट है, कश्मीर घाटी में अलगाववाद से निपटने हेतु विकास कार्य, अवसंरचना रोजगार बढ़ावा हेतु कार्य किया जाए। अगला पॉइंट है, दोनों देशों के मध्य व्यापार आर्थिक की संभावनाओं को बढ़ाने हेतु क्षेत्रीय व्यापार संगठनों एवं द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा जाए। अगला पॉइंट है, संबंध सुधारने की दशा में सॉफ्ट पावर का प्रयोग किया जाए। अगला पॉइंट है, पर्यटन एवं धार्मिक क्षेत्र में नियंत्रण रेखा के पार आवाजाही बढ़ाई जाए। अगला पॉइंट है, आतंकवाद सीमा संबंधी मुद्दों को आपसी चर्चा के माध्यम से हल किया जाए। अगला पॉइंट है, दोनों देशों के मध्य रक्षा व्यापार कूटनीतिक सांस्कृतिक पहल को बढ़ाने हेतु प्रयास किया जाए। अगला पॉइंट है, अवैध घुसपैठ, कैदियों की अदला बदली, नदी जल संसाधनों के बंटवारे पर आपसी सहमति। अगला पॉइंट है, दोनों देशों के बीच सीमा सुरक्षा बलों की नियमित बैठक तथा वार्ताएं की जाएं। और अगला पॉइंट है, उरी पुलवामा अटैक जैसी घटनाओं को रोकने हेतु इंटेलिजेंस व्यवस्था को और प्रभावी बनाया जाए। और लास्ट में निष्कर्ष देखते हैं, भारत और पाकिस्तान पड़ोसी देश हैं, जहां मित्र का चयन किया जा सकता है लेकिन पड़ोसी का नहीं। अंततः बेहतर संबंधों के माध्यम से ही दोनों देश विकास कर सकते हैं, जिसकी काफ़ी संभावनाएं हैं। Thank you.